Hello my dear students, आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं azeotropic mixtures और जिसको हम कह सकते हैं constant boiling mixtures. तो स्टूडेंट्स, ये भी टॉपिक हमारे आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन, साथ में ही पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन जो है हम जो हमने प्रीवियस क्लास में स्टडी कर चुका है उसी से रेलेवेंट ये टॉपिक है। और स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में that is, uh, solution, इस चैप्टर में ये जो चैप्टर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो फर्स्ट पार्ट में हम देखते हैं कि ये ideal solution, non ideal solution, positive deviation, negative deviation और लास्ट टॉपिक जो आता है वो होता है azeotropic. और जो इसका सेकंड पार्ट रहता है उसमें आता है कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज और वो हमारा टोटली न्यूमेरिकल बेस्ड पार्ट होता है। और ये जो पार्ट है ये क्या थियोरेटिकल पार्ट होता है, ठीक है। सो चलो आज के इस जो फर्स्ट पार्ट इस जो चैप्टर का है उसका हम फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। That one is azeotropic और constant boiling mixture. देखो azeotropic और constant boiling mixture क्या होता है, अगर मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताऊं, ठीक है, तो इसके पहले हमने पॉजिटिव और निगेटिव डेविएशन पढ़ चुके हैं। अगर मान के चलो आप पॉजिटिव डेविएशन है किसी का, जैसे ना अगर कोई मिक्सचर हमारे पास अगर पॉजिटिव डेविएशन दिखा रहा है या फिर नेगेटिव डेविएशन दिखा रहा है तो उसके कुछ रूल्स रेगुलेशंस जो है हमने प्रीवियसली पढ़ चुके हैं। अब azeotropic mixture हमने किसने किस में कहा गया है वो मैं आपको बताती हूँ। Azeotropic mixture एक ऐसे टाइप ऑफ लिक्विड मिक्सचर होते हैं, हम कहेंगे ऐसे टाइप ऑफ लिक्विड मिक्सचर्स होते हैं, ठीक है। ये इसमें क्या कहा हमने, ऐसे टाइप ऑफ लिक्विड मिक्सचर्स होते हैं जिसमें क्या होता है, देखो हैविंग डेफिनाइट कॉम्पोजिशन, इसमें क्या होता है, having definite composition, having definite composition. Definite क्या होता है, इनका कंपोजिशन होता है। कंपोजिशन डेफिनाइट मतलब क्या, मैं यहाँ पर डेफिनेशन में जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बताऊँ आपको कि अगर मेरे पास में अभी क्या है, इथेनॉल है, कंसिडर करो आप, एक मेरे पास में इथेनॉल है और साथ में वाटर है, ठीक। इसका मैंने एक मिक्सचर बनाया और इस मिक्सचर में जो है इथेनॉल मैंने कितना लिया है, इथेनॉल जो है इसमें मैंने लिया है 95.4% जो है वो मैंने इथेनॉल लिया है और रिमेनिंग जितना रहेगा वो क्या रहेगा, वाटर। It means हमने क्या किया, एक प्रॉपर कंपोजिशन लिया है इथेनॉल प्लस वाटर का। तो अब होता क्या है देखो इसमें, a type of liquid mixture having definite composition, having definite composition and boiling and boiling like and boiling like a pure liquid और boiling like a pure liquid. It means हम ब्रैकेट में लिखेंगे, it means जितना कंपोजिशन हमारा लिक्विड स्टेट में है तो उतना ही सेम कंपोजिशन जो रहेगा, सेम कंपोजिशन जो रहेगा वो किसमें रहेगा, सेम कंपोजिशन उनके वेपर फेज में भी रहेगा, वेपर फेज में भी रहेगा। और ऐसे मिक्सचर्स को हम कहते हैं constant boiling mixtures. Boiling like a pure liquid, boiling like a pure liquid is known as, is known as constant, constant, constant boiling mixtures. इसको क्या कहते हैं हम, constant boiling mixtures कहेंगे। या तो फिर अगर मुझे दूसरा नाम लेना है इसको तो मैं इसको कहूंगी azeotropic mixtures. क्या कहेंगे हम इसको, azeotropic mixtures. या फिर हम इसको क्या कह सकते हैं, azeotropic mixture हो सकते हैं, या फिर हम इसको कह सकते हैं एजियोट्रोप्स। क्या कह सकते हैं हम इसको, एजियोट्रोप्स कह सकते हैं। क्लियर है, क्लियर हुआ डेफिनेशन। अब मैं एग्जाम्पल के साथ में समझाती हूँ। जैसे कि आप मान के चलो कि मेरे पास में एक इथेनॉल है और वाटर है, तो मैंने इथेनॉल कितना लिया है, 95.4% जो है हमने इथेनॉल लिया है। और जैसे मैंने आपको कहा कि बचा हुआ है, मतलब बचा हुआ कितना है यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर हम देखें 95.4 तो ये हो जाएगा, यहाँ पर 4.6% जो है वो क्या रहेगा, वाटर रहेगा। अब जब आप इन दोनों मिक्सचर को, जैसे नॉर्मली देखो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, boiling point of ethanol, boiling point of ethanol कितना होता है, ये होता है 351.3 केल्विन। और बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर तो हमें पता ही है, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर कितना होता है, 373 केल्विन। तो अब क्या होगा, जनरली क्या होता है कि जैसे भी अगर हम कोई मिक्सचर लेते हैं और उसको बॉईल होना स्टार्ट करते हैं, तो जैसे ही ये 51 टेम्परेचर आएगा, ये इथेनॉल बॉईल होकर चला जाएगा, 373 जाएगा, वाटर बॉईल हो जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में वो azeotropic mixture कंसिडर नहीं किया जाता है। अब क्या होता है कि जैसे ही आपने इन इथेनॉल को और वाटर को एक साथ मिक्स कर लिया है, इनका बॉइलिंग पॉइंट जो है, बॉइलिंग पॉइंट इनका क्या हो जाता है, boiling point decreases, boiling point decreases. अगर बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज भी हो रहा है तो कितना डिक्रीज होगा, ये देखो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कि, कितना डिक्रीज होता है, बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीजेस, और इनका जो नया बॉइलिंग पॉइंट रहेगा वो बॉइलिंग पॉइंट रहेगा 351.3 केल्विन। ये और ये हम बात कर रहे हैं उन मिक्सचर्स की, बात कर रहे हैं मिक्सचर की। आ रहा है समझ में आ रहा है? मैं एक बार फिर से इसको समझाने की कोशिश करती हूँ, सम, समझाने की कोशिश करती हूँ कैसे। अब देखो यहाँ पर ये तो हमारा प्रॉपर एक एग्जाम्पल है, अब हम थोड़ा सा हाइपोथेटिकल सोचते हैं। हमारे पास में कंपाउंड ए है एंड कंपाउंड बी है। कंपाउंड ए जो है इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है 100 डिग्री, ठीक है। इसका हमने कंपाउंड बी लिया, इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है 120 डिग्री। हम हाइपोथेटिकल सोच रहे हैं बेटा ताकि हमें अच्छे से समझ में आए। अब हमने क्या किया, इन दोनों को मिल, मिलाकर एक मिक्सचर बना लिया।
ठीक है, दोनों को मिक्स कर लिया और मिक्सचर बना लिया। अब क्या होगा, मिक्सचर जैसे हमने बनाया तो ये ए और बी हो जाएगा। अब जैसे ही आपने मिक्सचर को बना लिया है तो वहां पर दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। कैसे, ये दोनों का हमने क्या किया, एक मिक्सचर बनाया और हमने क्या ऑब्जर्व किया कि जैसे ही ये 90 डिग्री पर आता है, 90 डिग्री पे बॉईल होना स्टार्ट कर देता है। ठीक है, तो इसका क्या हुआ, बॉइलिंग पॉइंट क्या हुआ इस सिचुएशन में, डिक्रीज हुआ। अब वहां पर एक और पॉसिबिलिटी हो सकती है जहां पर इन दोनों का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज भी हो सकता है। यहाँ पर क्या हो सकता है, इन दोनों का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज भी हो सकता है। और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमारा जो वेपर फेज रहेगा, क्या रहेगा हमारा वेपर फेज रहेगा, वेपर फेज में हमें सेम कंपोजिशन चाहिए। सेम कंपोजिशन मतलब कैसे, अगर मैंने यहाँ 60% ए का लिया था मिक्स करते समय और 40% बी लिया था, तो वेपर फेज में भी मुझे 60% ए मिलना चाहिए एंड वेपर फेज में ही हमें 40% बी भी मिलना चाहिए। और ऐसे मिक्सचर्स को कहा जाता है constant boiling mixture और azeotropic mixture. आया, आ रहा है समझ में आ गया आपको? चलो अब हम इसका थोड़ा सा प्रॉपर एग्जाम्पल लेके समझते हैं। ये तो मैंने हाइपोथेटिकल सिर्फ समझाने के लिए जो है मैंने ये एग्जाम्पल लिया था। अब जैसे हमने यहाँ पर इथेनॉल और वाटर का एग्जाम्पल लिया, तो इथेनॉल और वाटर में आप समझ सकते हो कि यहाँ पर क्या हुआ, उनका बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज हुआ। अब ये दोनों सॉल्यूशन जैसे ही टेम्परेचर इतना आ जाएगा ये बॉईल होना स्टार्ट कर देंगे। और ज, तो ऐसे मिक्सचर्स को हम क्या कहेंगे, हम ऐसे मिक्सचर को कहते हैं azeotropic mixture. क्या कहते हैं हम इसको, azeotropic mixtures कहते हैं। ठीक है, अब देखो azeotropic mixture का एक और हम एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे कि देखो यहाँ पर ये तो क्या हुआ, यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज हो चुका है। अब क्या हो सकता है, अभी हम एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अब दूसरे एग्जाम्पल में देखो हमारे पास में क्या है, नाइट्रिक एसिड है। हमने क्या लिया, नाइट्रिक एसिड लिया, नाइट्रिक एसिड लिया। और नाइट्रिक एसिड जिसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, देखो जिसका बॉइलिंग पॉइंट होता है 359 केल्विन, और साथ में ही हमने क्या लिया है, वाटर लिया है। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, अभी हमने देखा था 373 केल्विन। ठीक है, तो अब होगा क्या, जब आप इसको आ, हम ये कहेंगे कि 68% जब हमने नाइट्रिक एसिड लिया और बचा हुआ तो वाटर रहेगा। जब आप इन दोनों को मिक्स कर देते हो, जब आप इनको दोनों को मिक्स कर देते हो तो ये दोनों बॉईल होना स्टार्ट करते हैं, that is boil at 393.5 kelvin. वो 393.5 केल्विन पे बॉईल होना स्टार्ट करता है। तो ये हमें क्या बता रहा है, ये हमें बता रहा है कि बॉइलिंग पॉइंट जो है इनका इंक्रीज हो चुका है। देखो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीजेस। और बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हुआ क्यों? क्योंकि जब 59 आएगा तो ये बॉईल होना स्टार्ट नहीं होगा, 73 आएगा तब भी नहीं होगा, ये इस टेम्परेचर पे बॉईल होगा और उस टेम्परेचर पे इन दोनों का कंपोजिशन भी वही रहेगा जो कि कंपोजिशन पहले से हमें दिया गया है। वेपर फेज में और लिक्विड फेज में सेम कंपोजिशन रहता है। तो अगर हम एक बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझना चाहें azeotropic mixture को, तो हम कहेंगे मिक्सचर्स, ऐसे मिक्सचर्स जो कि क्या है, boy mixtures boil at, boil at same temperature, दोनों मिक्सचर जो है सेम टेम्परेचर पे बॉईल होंगे हैविंग सेम कंपोजिशन, और दोनों का कंपोजिशन कैसा होगा, सेम होगा, हैविंग सेम कंपोजिशन, राइट। अब देखो यहाँ पर जैसे हमने देखा कि ये जो हम देख लेंगे, जनरली हम देखते हैं कि हमने टू टाइप्स के वो देखे थे, मिक्सचर्स देखे थे। एक देखा था हमने पॉजिटिव डेविएशन और सेकंड जो है वो हमने देखा था नेगेटिव डेविएशन। तो, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये ऐसे जहाँ पर यहाँ पर क्या हुआ, बॉइलिंग पॉइंट कम हुआ, तो इसी को हम क्या कहेंगे, बॉइलिंग पॉइंट कम हुआ, इसीलिए हम इसको कहते हैं मिनिमम, मिनिमम बॉइलिंग azeotrope. इसको हम क्या कहेंगे, minimum boiling azeotrope, minimum boiling azeotropes. यहाँ पर क्या हुआ, बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हुआ, इसीलिए इसको कहते हैं मैक्सिमम, मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope. इसे हम कहते हैं maximum boiling azeotrope, maximum boiling azeotropes. ठीक है, चलो देखो अब हमने जैसे हमने अभी azeotropic mixture देखा, उसके दो टाइप्स देखे। अब हमें देखना है कि जो मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप्स होते हैं और मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope होते हैं वो किस मिक्सचर के साथ में प्रॉपरली जस्टिफाई करते हैं। जैसे कि अगर हमारे पास में निगेटिव डेविएशन है या फिर पॉजिटिव डेविएशन है, उसके बारे में देखते हैं। तो अभी हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि हमारे पास में क्या है, एजियोट्रॉप्स है, azeotrope या फिर हम इसको azeotropic mixture भी कह सकते हैं। Azeotropic mixture जो होते हैं ये टू टाइप्स के होते हैं। कैसे तो टू टाइप के? फर्स्ट जो हम कहेंगे वो होते हैं minimum boiling azeotrope, minimum boiling azeotrope, इनको क्या कहते हैं हम, मिनिमम बॉइलिंग azeotrope कहते हैं। और यहाँ पर जो रहेंगे वो रहेंगे मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope. क्या कहेंगे हम इनको, मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope. Azeotrope भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप्स, और यहाँ पर हम कहेंगे मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप्स। ठीक है, मिनिमम बॉइलिंग हो गया, मैक्सिमम बॉइलिंग हो गया। अब देखो मिनिमम बॉइलिंग azeotrope जनरली कौन से सॉल्यूशंस दिखाते हैं, तो solutions which shows positive deviation from the Raoult's law, solutions which shows positive Positive deviation from Raoult's law. Solution which shows positive deviation, positive deviation, positive deviation from Raoult's law. ऐसे सॉल्यूशन हमेशा जो है कैसे दिखाएंगे? मिनिमम बॉइलिंग azeotrope दिखाएंगे। और मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope कौन से सॉल्यूशंस दिखाते हैं? मैक्सिमम बॉइलिंग azeotrope दिखाते हैं हमें नेगेटिव डेविएशन। ऐसे सॉल्यूशंस जो क्या दिखाते हैं? नेगेटिव डेविएशन दिखाते हैं from Raoult's law, from Raoult's law, right. तो स्टूडेंट इस तरीके से हम azeotropic mixture हम स्टडी कर सकते हैं। इसी के बेसिस पे हमेशा एक क्वेश्चन आता है और वो होता है, देखो क्वेश्चन से ज़्यादा हम ये कह सकते हैं कि हमने क्या कहा, हम ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट है। हम कहते हैं कि जो azeotropic mixture होते हैं, azeotropic mixtures, azeotropic mixtures can not be separated, can not be separated, azeotropic mixture cannot be separated by fractional distillation, cannot be separated by fractional distillation. इसका मतलब क्या हुआ कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मतलब क्या होता है कि जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है वो पहले वेपोराइज होके हम उसको अलग, अलग कलेक्ट कर लेते हैं। बट azeotropic mixture में ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दोनों एक साथ ही एक ही टेम्परेचर पे बॉईल होना स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट आज के इस टॉपिक में जो भी मैंने पढ़ा है ये थ्योरेटिकल टॉपिक है, हमेशा इसके ऊपर थ्योरेटिकल ही क्वेश्चंस आते हैं। तो आप सभी को ये टॉपिक प्रॉपरली प्रिपेयर करना है। आप इसको NCERT में से पढ़ेंगे और थ्योरेटिकल टॉपिक जो है ये प्रॉपरली प्रिपेयर कीजिए। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको अभी न्यूमेरिकल बेस्ड टॉपिक स्टार्ट करूंगी and that one is colligative properties and determination of a molecular mass. I hope आज की क्लास में मैंने आपको जो भी समझाया है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you students and have a good day ahead.